गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to fun and learn school. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जूनियर केजी की क्लास में हिंदी सब्जेक्ट, ओके? चलो किताब को ओपन करते हैं। बच्चों, आज हम ये वाली किताब पढ़ने वाले हैं, हिंदी राइटिंग में हिंदी वर्णमाला, ओके? चलो ओपन करते हैं। Page number twenty eight, sorry twenty seven. चलो आप ओपन करो पेज नंबर ट्वेंटी सेवन। हम व्यंजन पढ़ेंगे ग। कौन सा व्यंजन पढ़ने वाले हम आज? ग। पहले हमने व्यंजन पढ़ा था क, फिर हमने पढ़ा ख, और आज हम पढ़ेंगे ग। ग से क्या क्या होता है बच्चों? ग से गणेश, और क्या होता है? ग से गज, ग से गणपति, ग से गमला, है ना बच्चों? तो चलो हम ग कैसे लिखते हैं, ग लिखना सीखते हैं अब। तो पहले हम स्टैंडिंग लाइन करेंगे, ज बनाते हैं ऐसा लिख के, ओके? फिर सर्कल गोल कर दिया, फिर हमने बनाया ये हमारा स्टैंडिंग लाइन कर दी। फिर हमने लिखा बच्चों यहाँ पर ग, ग से गमला, ग, ग से गज, ग, ग से गणपति, ग से गणपति। क्या क्या होता है ग से? ग से क्या क्या होता है बच्चों? ग से गज, ग से गणपति, ग से गणेश, ग से गज, ग से गणपति। जैसे बच्चों हमको भी बोल बोल के लिखना है। ग, ग से गज, ग से गणेश, ग से गमला। तो चलिए इस तरीके से हम बोल बोल के लिखेंगे। क्या पढ़ा हमने अभी? ग। ग से क्या क्या होता है, चलो बोलो मेरे साथ। ग से गज, और क्या होता है? ग से गणपति, ग से गमला, ग से गणेश। अब देखो यहाँ पर हम लिखते हैं ग, तो ये हमने क्या बन लिखा? ग। ग से गणपति, ग, ग से गणपति, है ना बच्चों? इस तरीके से बच्चों आप भी बोल बोल के ग लिखना, ओके? चलो आगे हम पढ़ते हैं घ। ग के बाद में कौन सा व्यंजन आता है? घ आता है।
बच्चों, हम आज पढ़ेंगे अब घ व्यंजन। घ व्यंजन पढ़ा, घ के बाद में कौन सा व्यंजन आता है? घ व्यंजन आता है। घ से क्या होता है? घ से घर होता है और घ से घड़ी भी होता है, घ से घोड़ा भी होता है, होता है ना? तो हम कौन सा व्यंजन पढ़ने वाले हैं? घ। हमने कितने व्यंजन पढ़े? पहले हमने पढ़ा क, फिर पढ़ा ख, फिर पढ़ा ग और पढ़ रहे हैं अब घ। घ से घर, घ से घड़ी, घ से घोड़ा। ओके, चलो लिखना सीखते हैं। घ कैसे लिखेंगे हम? तो देखो बच्चों, इन डॉट डॉट के ऊपर हमको पेंसिल घुमानी है। हमने ये क्या लिखा? हमने घ। क्या लिखा बच्चों? देखो, ये हमने बनाई स्टैंडिंग लाइन कर दी, फिर स्लीपिंग लाइन, मतलब हमारा क्या बन गया? घ। घ से घर। क्या होता है? तो देखो, घ, घ से घर, घ से घड़ी, घ से और क्या होता है? घ से घोड़ा, घ से घड़ी। तो जो आप भी इस तरीके से बोल बोल के लिखोगे ना, तो आपको लिखने में बहुत मज़ा आएगा। देखो बच्चों, घ, घ से घर, घ, घ से घर, घ, घ से घर, घ से घड़ी भी होती है, घ से घोड़ा भी होता है। ओके बच्चों, तो आज हमने कौन कितने व्यंजन पढ़े? दो व्यंजन पढ़े, ग से गणपति और घ से घर। ग से क्या क्या होता है? ग से गज होता है, ग से गणेश होता है, ग से गमला भी होता है। और घ से क्या होता है? घ से घर होता है, घ से घड़ी भी होता है, घ से घोड़ा भी होता है। ओके बच्चों, तो हमने दो व्यंजन पढ़े, पेज नंबर ट्वेंटी सेवन और पेज नंबर ट्वेंटी एट। तो आप वीडियो को देखना, बोलना और पेज नंबर ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट को लिखना है पेंसिल से। ओके, आज का आपका होमवर्क है। ओके बच्चों, बाय बाय।